तो आज हम बनाएंगे वाइल रैस जो न्यू कमर्स है या जो बच्चे सीख रहे हैं बनाना कि भी किस तरह से वाइल रैस बनाया चाते हैं उनके लिए यह रैस भी बहुत एजी है कुछ नहीं करना है इसमें यह देखें मैंने दो ग्लास चावल लिये थे यह वाले और जब ह तो गुस के लिए क्या करेंगे गैस हमने आउन कर लिए इस चावल को मैंने आदा घंटा पहले सोप कर दिया था और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो कोई बात नहीं आप इंस्टेंट भी डाल सकते हैं यह तीन ग्लास पानी था और मैंने एक लास इसी के लिए रखा कि जो शावल इसमें रह जाएंगे वो इसके साथ सारे अंदर चले जाएंगे अब यह चाल ग्लास पानी डाल दिया मैंने और आदर वंटा पहले मैंने इसे सोप कर रहा था यह सिंपल बॉय ड्राइस हैं कोई इसमें जीरा नहीं डाला है कोई नमक नहीं कोई मिर्ष नहीं कोई घी नहीं एकदम सिंपल अब यह हमने बनने रखती है अब इसके दर हम क्या करेंगे दो तीन ड्रॉप जो है निम्बू के रसकी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे निम्बू का रस डालने से एक तो यह होता है कि भी चावल का कलर अच्छा आता है च अब इसके उपर पूरा ढकन दे देंगे पूरा ढकन दे दिया हमने अब बीच पीच में हम एक मिनट बाद या दो मिनट बाद हम इसको इस तरह से चेक करते हैंगे जब इसका बॉयल आना स्टार्ट होगा तो हम हलका सा लिट को साइग में करेंगे वह मैं आपको कि यहां पर अब हम गैस की लो को थोड़ा फ्लेम को थोड़ा लो कर देंगे और इतना सा लिट को पीछे रखेंगे और जब इसकी पानी थोड़ा नीचे हो जाएगा तो फिर उसके बाद हम जो है लिट को ऊपर करेंगे अभी हम लिट को इतना सा साइट पे और सिम पे इस तो अब हम क्या करेंगे अब हम इस पे पूरी लिट दे देंगे और दो मिनट तक इसको वापस चेक करेंगे इस तरह से इस पैचला को बीच में करके अगर तो पानी आता है तो इसका मतलब कि अभी चावल बने नहीं है बस हमको ऐसे अच्छे से कच्छी नहीं मारनी इसमें बस इस तरह से बीच में बस छ चेक करना है और बन जाыш mushrooms तक इसको लिट देके ऐसे ही रखते हैं अभी देखे अभी पांच little reactive फिर फिर चैक करेंच अगर बन जाते हैं तो फिर देखते करते है रखते ऑं अब ये चावल बन गये है और इस तरह से अब यहां पर अब गैस नं कर देंगे और इसको अब मैं दो मिनट तक इसी तरह से ठकन लगा की रखोंगी और उसके बाद जब दो मिनट हो जाएंगे तो इसकी लिट को इतना हटागी ताकि इसके अंदर की सारी स्टीम निकल जाए और फिर उसके बाद मैं चावल को डैली क इसको हिलाते ने तो चावल टूट जाते हैं और अब इसको बॉइल राइस है चाय पराजमा के साथ दाल के साथ सांबर के साथ जिसके साथ मर्ची खाएं इंज्वाए कीजेगा और मुझे बताईएगा कि यह कैसे बनें बाई